दोस्तों, अगर आप Paytm पे अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं और Paytm को यूज़ करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप Paytm में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आप Paytm में मिनी KYC कर सकते हैं एंड फुल KYC कर सकते हैं और कैसे आप Paytm में अपना bank account ऐड कर सकते हैं। और अगर आपका कोई भी bank account आपके मोबाइल नंबर से लिंक नहीं है तो कैसे आप Paytm में ही अपना bank account open कर सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको पूरा प्रोसेस बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको Paytm एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप जैसे ही उस लिंक पर क्लिक करेंगे आप प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। आपको सिंपल Paytm एप्लीकेशन को डाउनलोड करके सिंपल ओपन करना है। तो आपके सामने लॉगिन और क्रिएट ए न्यू अकाउंट का पेज ओपन होगा एंड यहाँ पे जो है आपको आपका मोबाइल नंबर एंटर कर देना है अपना अकाउंट क्रिएट करने के लिए। एंड मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद प्रोसीड सिक्योरली के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड जो भी आपसे परमिशंस मांगी जाएंगी उन्हें आपको अलो कर देना है। और उसके बाद जो है आपको यहाँ पे सिम्स देखने को मिलेंगी। अगर आपके मोबाइल में दो सिम्स हैं तो आपको उस सिम को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है जिस भी सिम पे आप अपना Paytm का अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं और जो भी आपके bank account से नंबर आपका लिंक्ड है वो सिम जो है आपको सेलेक्ट कर लेनी है। एंड यहाँ पे उसके बाद आपको प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाई किया जाएगा और मोबाइल नंबर जैसे ही वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। सो गाइस, अगर यहाँ पे ऑटोमेटिकली वेरीफाई नहीं होता है तो आपके मोबाइल नंबर पे जो है एक ओटीपी जाएगा, तो वो ओटीपी एंटर करने के बाद जो है आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। एंड जैसे ही आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा तो आपको सिंपल यहाँ पे इसे कट कर देना है एंड उसके बाद जो है Paytm का होम पेज आपके सामने आ जाएगा। आपको सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे यहाँ पे Paytm के। सो सबसे पहले हम जानते हैं कि किस तरीके से Paytm में आप अपनी मिनी KYC कर सकते हैं। मिनी KYC करने के लिए गाइज आपको यहाँ पे होम पेज पे यहाँ पे प्रोफाइल लोगो देखने को मिलेगा लेफ्ट साइड में टॉप पे। आपको सिंपल उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद जो है आपकी प्रोफाइल यहाँ पे देखने को मिलेगी एंड यहाँ पे जो है आपकी कोई भी इमेज नहीं लगी होगी। सिंपल आप यहाँ पे कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी प्रोफाइल फोटो यहाँ पे लगा सकते हैं। एंड जैसे ही आप यहाँ पे प्रोफाइल लोगो पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ से आप कैमरा पे सेलेक्ट करके इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। एंड यहाँ पे जो है आप अपने Paytm में अपना नेम ऐड कर सकते हैं एंड यहाँ पे अपनी ईमेल एड्रेस ऐड कर सकते हैं और यहाँ पे आपका फोन नंबर जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा। सो गाइज, उसी के साथ यहाँ पे मिनी KYC करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा Paytm वॉलेट स्टेटस। तो यहाँ पे जो है आपका वो इनएक्टिव होगा तो उसे आपको यहाँ पे एक्टिवेट करना होगा जिससे कि आपकी मिनी KYC एक्टिवेट हो जाएगी और आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ की लिमिट मिल जाएगी जिससे कि आप किसी को भी पैसे सेंड कर सकते हैं और रिसीव कर सकते हैं। तो एक्टिवेट करने के लिए सिंपल आपको एक्टिवेट now के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Then उसके बाद आपके सामने न्यू पेज ओपन होगा और यहाँ पे जो है आपको अपनी मिनी KYC करने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट जो है वो आपको यहाँ पे वेरीफाई करवाने होंगे। जैसे कि आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट देखने को मिल जाती है। जैसे कि अगर आपके पास आधार कार्ड है, पैन कार्ड है या फिर passport, voter ID, driving licence या फिर नरेगा जॉब कार्ड है तो उससे जो है आप अपने Paytm की मिनी KYC कर सकते हैं। और और यहाँ पे जो है मिनी KYC करने के लिए जिस भी डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पे सेलेक्ट करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। जैसा कि हम यहाँ पे आधार कार्ड को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं, ये ऑलमोस्ट सभी के पास होता ही है। तो आधार कार्ड को सेलेक्ट करने के बाद नीचे हमें यहाँ पे आधार कार्ड नंबर एंटर कर देना है और फुल नेम यहाँ पे एंटर कर देना है जो भी हमारे आधार कार्ड पे है। एंड उसी के साथ यहाँ पे आपको I agree to the terms and conditions को टिक कर देना है और यहाँ पे एक्टिवेट my wallet के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एक्टिवेट my wallet के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ जो भी आपका मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर जो है एक ओटीपी जाएगा, तो वो ओटीपी यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है और कुछ टाइम के लिए वेट करना है, तो आपकी जो मिनी KYC है वो यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाएगी। आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हैं मंथली पेमेंट लिमिट आपको यहाँ पे टेन थाउजेंड की लिमिट जो है वो मिल जाती है, जिसमें कि आपको यहाँ पे बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं कि send money to friends, transfer money to bank, maintain balance up to one lakh, open savings account. यहाँ पे जो है आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। मिनी KYC करने के बाद जो है अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो है आपको यहाँ पे फुल KYC करना होगा। सो गाइज यहाँ पे फुल KYC करने के लिए आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शंस देखने को मिल जाता है अपग्रेड your account now. तो जैसे ही आप अपग्रेड your account now के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे इस तरीके का पेज आ जाएगा, select a method for upgrading your account. First जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपको वीडियो KYC देखने को मिल जाएगा एंड सेकंड जो ऑप्शन है वो है यहाँ पे कि आपको अपने नियर बाय KYC store पे जाना होगा और वहां पे जो है आपको फिफ्टी रुपीज़ या फिर हंड्रेड रुपीज़ देने होंगे और वो आपका जो है KYC कर देंगे Paytm का फुल KYC. सो यहाँ पे गाइस अगर आप घर बैठे यहाँ पे अपना फुल KYC करना चाहते हैं तो वो आप वीडियो KYC के थ्रू कर सकते हैं। उसके लिए जो है आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए और आपका पैन कार्ड जो है वो रेडी होना चाहिए। एंड यहाँ पे जो है आपको कुछ डिटेल्स एंटर करनी होती हैं जैसे ही आप यहाँ पे ये प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। एंड उसके बाद जो है आपको KYC करने के लिए कुछ एडिशनल यहाँ पे डिटेल्स देनी होती है, लेकिन मेन जो है वो आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए, तो आप सक्सेसफुली यहाँ पे सिंपल तरीके से अपना वीडियो KYC कंप्लीट कर सकते हैं। और जैसे ही आपका वीडियो KYC कंप्लीट हो जाएगा तो Paytm का फुल KYC भी आपका कंप्लीट हो जाएगा। सो गाइस Paytm में जैसे ही आपका फुल KYC कंप्लीट हो जाता है तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। सो गाइस अब बात करते हैं कि आप किस तरीके से यहाँ पे अपने Paytm में बैंक अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। सो गाइस उसके लिए आपको जो है यहाँ पे टू बैंक अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा और ऊपर भी आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट लिंकिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो गाइस जैसे भी आप यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट को ऐड करना चाहते हैं तो सिंपल आपको इनमें से किसी एक ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो है हमारे बैंक अकाउंट की लिस्ट आ जाएगी। हमें यहाँ पे अपने बैंक को सेलेक्ट कर लेना है जिससे भी हमारा मोबाइल नंबर लिंक्ड है। और जैसे ही आप यहाँ पे अपना बैंक सेलेक्ट कर लेंगे तो ऑटोमेटिकली Paytm जो है वो वेरीफाई करना स्टार्ट कर देगा। और अगर आपके मोबाइल नंबर से आपका बैंक अकाउंट लिंक्ड है तो वो यहाँ पे सक्सेसफुली वेरीफाई होके यहाँ पे ऐड हो जाएगा। सो गाइस बहुत ही सिंपल तरीके से आप यहाँ पे Paytm में अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं।
सो गाइज आपकी मिनी केवाईसी हो गई, फुल केवाईसी हो गई एंड जैसे ही आप बैंक अकाउंट भी ऐड कर देंगे उसके बाद आप किसी को भी पेमेंट करना चाहें वो आप पेमेंट कर सकते हैं एंड यहाँ पे जो है आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। सो गाइज अब बात करते हैं कि अगर आपका यहाँ पे कोई भी बैंक अकाउंट नहीं है और आप फुल केवाईसी करने के बाद यहाँ पे अपना Paytm में अपना बैंक अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, उसके लिए जो है नीचे आपको यहाँ पे Paytm बैंक का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपके सामने न्यू पेज ओपन होगा, India's most sincere bank is here and यहाँ पे जो है आपको क्या क्या बेनिफिट्स मिल जाते हैं Paytm के सेविंग्स अकाउंट में, वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे जो है आपको Paytm में अपना सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के लिए ओपन your savings account के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आपको 4 डिजिट का एक पासकोड रख लेना है जो कि आपको यहाँ पे फ्यूचर में भी काम आएगा और इसे जो है आपको यहाँ पे याद रखना है। और पासकोड कंफर्म करने के बाद आपको यहाँ पे लोकेशन देखने को मिलेगी और उसे आपको यहाँ पे परमिशंस दे देनी है। Then उसके बाद जो है आपको यहाँ पे add a nominee for your bank account का ऑप्शन मिलेगा। तो सिंपल जो है अगर आप यहाँ पे नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप I want to add a nominee now के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जिसे भी आप नॉमिनी रखना चाहते हैं वो उसकी डिटेल्स आप यहाँ पे एंटर कर देंगे और प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आप यहाँ पे इसे स्किप करना चाहते हैं और बाद में यहाँ पे नॉमिनी को ऐड कर लेंगे तो आपको I will do it later के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो है आपका Paytm में बैंक अकाउंट ओपन हो जाएगा। और बैंक अकाउंट ओपन होने के बाद जो है आपको यहाँ पे वर्चुअल डेबिट कार्ड मिल जाता है, जिसमें कि आपको यहाँ पे कार्ड नंबर देखने को मिल जाता है, आपका नेम देखने को मिल जाता है। सो गाइस इस तरीके से जो है Paytm में आप यहाँ पे अपना सेविंग्स अकाउंट ओपन कर सकते हैं। उसके लिए जो है अगर आपका कोई बैंक अकाउंट Paytm में लिंक नहीं है तब भी आपको यहाँ पे सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, यानी कि आप Paytm बैंक में अपने पैसे यहाँ पे ऐड करके यहाँ पे किसी को भी ट्रांसफर करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। सो गाइस इस तरीके से आप ये पूरा कंप्लीट प्रोसेस कर लीजिए तो आपका यहाँ पे Paytm जो है वो फुल केवाईसी के साथ आपको सारे बेनिफिट्स देने लगेगा। एंड उसी के साथ अब बात करते हैं सबसे लास्ट पॉइंट की, वो ये है कि आपको यहाँ पे चेक करना है कि क्या आप यहाँ पे मनी सेंड कर पा रहे हैं या फिर रिसीव कर पा रहे हैं। उसके लिए जो है आपको यहाँ पे किसी को अगर पैसे ट्रांसफर करने हैं तो उसके लिए जो है आपको यहाँ पे स्कैन एंड पे का ऑप्शन मिलता है एंड टू मोबाइल का ऑप्शन मिलता है। तो सिंपल आप टू मोबाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और जिसका भी अगर Paytm में कोई अकाउंट है और अपने मोबाइल नंबर से उन्होंने अपना अकाउंट बनाया हुआ है तो सिंपल आपको उनका नंबर यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद जो है उनका नेम यहाँ पे आ जाएगा और आप जितनी भी पेमेंट उन्हें करना चाहते हैं सिंपल आपको उतने रुपीज़ यहाँ पे एंटर कर देने हैं और यहाँ पे पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। और पे के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो भी आपने पासकोड एंटर किया होगा वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है और आपकी पेमेंट जो है वो सक्सेसफुल हो जाएगी। सो गाइज इस तरीके से जो है आप Paytm से पेमेंट कर सकते हैं। सो गाइज I hope कि आपको पूरा प्रोसेस कंप्लीट समझ में आ गया होगा और I hope कि वीडियो की आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। लेकिन फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन हो, आपने कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर मुझसे पर्सनली बात करनी हो तो आप इंस्टाग्राम आईडी ऊपर स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप मुझे सीधा डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.